और मेरे को सबसे अच्छा तब लगता है जब मैं आसपास के कोई भी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र या प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर जाता हूँ, वहाँ पे मेरे को दो तीन दो तीन दो तीन बंदे CLC सेलेक्टेड मिलते हैं।
क्या बात है, ये बड़ी बात है। सुनील बिश्नोई खड़े होके बोल दो बेटा आराम से आप।
सबसे पहले मैं हमारे गुरुजी आदरणीय इंजीनियर श्रवण जी चौधरी और उनकी पूरी टीम का इस बज्जू की पावन धरा पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। अब बात सिर्फ एजुकेशन की होती है यहाँ पे, और एजुकेशन मेरी हुई है जिसको अपन सक्सेस बोलते हैं। एक आप टेंथ पास करने के बाद अपना एक ही टारगेट होता है कि आप अपने सपने पूरे करो। उस सपने पूरे करने के लिए आपको पहले एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है। वो प्लेटफॉर्म मेरे को CLC संस्था से मिला था और मेरे बाद में बहुत इस गांव से लगभग करीब आठ नौ डॉक्टर हम और एक इंजीनियर है जो आईआईटी से सिलेक्टेड हुआ है। वो सारी देन कोचिंग वो क्या है कि सारे ही पढ़ाते हैं, पर एक अपना टैगलाइन भी है कि वो जो सपने संस्कारों के साथ सच करते हैं। एक बेटा अच्छा डॉक्टर बन सकता है, पर उसके संस्कार घर में, उसके संस्कार लंबे टाइम तक रहे साथ में। वो एक ऐसा बहुत देखने को मिलता है कि बच्चे डॉक्टर भी बन जाते हैं, परिवार को भूल भी जाते हैं, कुछ ऐसा भी होता है। पर CLC हमेशा ये सिखाती है कि आपकी सक्सेस के साथ, आपके एजुकेशन सक्सेस के साथ अपने संस्कार साथ में लेके चलते हैं अपने परिवार को। वो सबसे अच्छी सीख CLC देती है। उसके बाद की बात मैं आपको बताता हूँ कि मैं आज एक मेडिकल ऑफिसर के पद पे कार्यरत हूँ और मैंने मेरी लाइफ में अभी ढाई तीन साल ही हुए नौकरी को, मैंने नवा पद स्थापन लिया है। और वो नवा पद स्थापन लेके मैंने हर एक हॉस्पिटल को सोशली बोलो या फिर किसी भी तरीके से बोलो, पेशेंट है, गांव की एक भावना जान के उनको उनकी मूलभूत सुविधाएं अच्छी करने के लिए कोशिश की थी। और ये जो सीख है मेरी, ये मेरे को कोचिंग से आदरणीय हमारे गुरुजन श्रवण जी चौधरी साहब से मिली थी मेरे को। उसके बाद में मेरे को अच्छा कब लगता है, सबसे अच्छा तब लगता है जब गांव में मेरे से लोग पूछते हैं कि आप कौन सी कोचिंग से तैयारी किए हो, तब मैं उनको CLC के बारे में बताता हूँ, या फिर मैं उनको CLC प्लेटफॉर्म देता हूँ कि आप वहाँ जाके पढ़िए, एक घर सा माहौल मिलता है। और आप कोचिंग में एक तैयारी, अब नो डाउट सब कोचिंग करवाती है, पर एक डेली आपको एक MOTIVATIONAL सेमिनार मिलती है और डेली आपको इस चीज़ के लिए आपको आगे बार बार प्रेरित किया जाता है और आपके घर वालों की जो सपने होते हैं उसको बार बार याद दिला के आपको तैयारी करी जाती है, कराई जाती है। वो सबसे बड़ी कोचिंग CLC है मेरे हिसाब से। अभी मैं मेरा गांव पैतृक ये बज्जू ही है, बज्जू में मैं लगभग आठ नौ महीने यहाँ पे इंचार्ज रह के गया हूँ। उसके बाद में जूनियर्स आए, उसमें से चार जूनियर CLC से हैं, जिसमें आठ स्टाफ में से चार जूनियर CLC से आधा।
आधा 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 कब्जा CLC का है।
और मैं फिर उसके बाद में गया था यहाँ के पास की घड़ियाल सीएचसी है, उस पर गया था, उसमें हम दो स्टाफ थे, वो CLC से चार स्टाफ में से।
उसके बाद मैं कोलायत गया, कोलायत में भी दो थे, अभी एक तीसरी सीमा से नहीं आ चुकी है, सीमा आ गई।
सीमा आ गई क्या वहां पे? क्या बात है,
उसके बाद में बड़ी नोक है, नोक पे हम टोटल हो गए तीन, तीन, पांच में से तीन CLC है, सबसे बड़ी बात।
क्या
तो ये एक अपने आप में बताती है कि इस बेल्ट के लोगों का इस संस्था के प्रति विश्वास क्यों है। आज यहाँ बहुत लोग आए हुए हैं, वो आपसे बात करने और बहुत मतलब एजुकेशन के ऊपर कि कैसे डॉक्टर और कैसे इंजीनियर बना सके, उस पर बहुत अभिभावक आए हुए हैं और कुछ अभिभावक ऐसे भी आए हुए हैं जिनके बच्चे अभी पढ़ाई भी कर रहे हैं CLC में। उनमें से एक तो हमारे हॉस्पिटल स्टाफ है महिपाल जी कंपाउंडर साहब, एक हमारे सरपंच साहब है मिठीडा के राम कुमार जी गोदारा पंचायत समिति सदस्य भी है। तो ऐसे बहुत है जिनके अभिभावक है और कुछ अभिभावक अभी आए हुए भी है जिनको एडमिशन कराना है इलेवंथ में। एक्चुअली उनका क्या है बॉस, हमने एक स्कॉलरशिप टेस्ट रखा था। उस स्कॉलरशिप टेस्ट पे एक्चुअली क्या बॉस, मैं पिछले कुछ टाइम से कोरोना टाइम से थोड़ा सोशल वर्क पे ज़्यादा ध्यान दे रहा था।
क्या बात है, कुछ ज्यादा कर रहा था।
हाँ, तो <laughs> उस टाइम से ये हो रहा था कि ये स्कॉलरशिप टेस्ट एक हमारे मन में है कि ये जो बेल्ट है, इस बेल्ट को हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म दे कि जो आर्थिक रूप से कमज़ोर बंदा है या आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवार है, सच्ची में जो टैलेंटेड है, जिसके बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर आए हुए, उनको को, कुछ कोचिंग से और कुछ हमारी जो एनजीओ के थ्रू हम जितनी भी मदद कर पाए, उनको बिल्कुल जितना आर्थिक सहयोग कर सके उस सहयोग से हम उनको बच्चों को पढ़ा सके। उसके लिए हमने एक नाइन्थ और टेंथ पास बच्चों के लिए एक टेस्ट, स्कॉलरशिप टेस्ट आयोजन किया था। उसमें से चार बच्चे सेलेक्ट हुए और उनके अभिभावक भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। तो बिल्कुल मेरा यही आज इसीलिए हम सारे इकट्ठे हुए हैं कि CLC संस्था है वो एक संस्था के साथ एक भावना जुड़ी हुई है। भावना इस हिसाब से जुड़ी हुई है कि हर गांव से डॉक्टर और इंजीनियर बने अपना। बॉस काफ़ी इस चीज़ में संवेदनशील है कि जो आर्थिक रूप से कमज़ोर या कुछ ऐसा है जो बाकी कोचिंग है, मोस्टली कोचिंग है जो है जो आर्थिक रूप से सहयोग नहीं करती, बॉस हमेशा से यही बोलते आ रहे, मैं आज से नहीं 2011 से ये चलता आ रहा है कि जो आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चा है, काबिलियत है जिसमें डॉक्टर और इंजीनियर बनने की, जिनके मार्क्स बहुत अच्छे हैं, उनके लिए CLC के दरवाजे हमेशा से खुले हैं। मैं हमेशा से यही सुनता आया हूँ और उसके लिए बॉस का बहुत धन्यवाद है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे मेरे नोन हैं जो डॉक्टर इंजीनियर बने और बिल्कुल एकदम बॉस के ही पढ़ाए हुए। और हालांकि बॉस हमारे संस्थापक ही नहीं, बॉस हमारे टीचर भी रहे थे। एक फिजिक्स होता है सब्जेक्ट, उस सब्जेक्ट के हमारे टीचर थे और मैंने तो बॉस से पूरी क्लास फिजिक्स की बॉस से ही ली थी। तो यही कहना चाहूँगा कि आपको यदि जो बच्चों को भले आर्थिक रूप से कमज़ोर और कुछ सक्षम भी हो तो उनके लिए आप एक बोल सकते हैं घरेलू माहौल और संस्कार के साथ अपने अच्छे को डॉक्टर और अच्छा इंजीनियर चाहिए तो उसके लिए ही बॉस को बुलाया और उसके लिए CLC सबसे Best ऑप्शन। धन्यवाद।
थैंक यू डियर मैं आपकी बात को सुनील कहना चाहूंगा। पहले एक दो क्वेश्चन में आप माइक दे वापस बैठ के बोल दे। आप टेंथ पास करके हमारे पास चले गए थे, इलेवन ट्वेल्थ वहां से किया, आपका टेंथ का स्कोर क्या था?
जी बॉस। इलेवन ट्वेल्थ में ट्वेल्थ का स्कोर मेरा बॉस था सेवेंटी फोर परसेंटेज।
ट्वेल्थ में कितना है?
ट्वेल्थ में बॉस मेरे थे एट्टी सेवन।
आप देखें टेंथ का स्कोर आप 74 से गए और फाउंडेशन के साथ ट्वेल्थ का स्कोर आपका 80 प्लस में आया। तो बार बार एक बात करो, फाउंडेशन में परसेंट कम नहीं होते हैं।